वेल्कम बैक वीवर्स और अब लाइट कैमरा एक्शन में लिए जलते हैं आपको बॉलिवोड के परफेक्ट होमेकर्स की जानिव और अब आप ये भी जाना चाहेंगे के वो परफेक्ट होमेकर्स हैं कौन तो चलिए आपको बता ही देते हैं काउन्डाउन का शान्दा शुभारम करने आई हैं वो जिनका शादी के बाद ये पहला करवा चौत है नमबर टेन को वेल्कम कीजिए लारा दत्ता भुपती का अब इनके बारे में क्या कहें सक्सेस्वल अक्रिस, सक्सेस्वल बिस्नस्वोमन और अब शिल्पा सक्सेस्वल एंजॉई कर रही हैं अपनी सक्सेस्वल मैलज लाइफ नमबर एट पर है मिस्स दत यानि के मानिता दत एक वो वक्त है जब संजुआ मानिता के रिष्टे को किसी की भी खुशी-खुशी मानिता नहीं मिल रही थी और आज एक वो वक्त है जब हर कोई मानिता को respectfully मिस्स दत कहकर पुकारता है And of course, इसका 100% credit जाता है सिर्फ और सिर्फ मानिता को बहु नमबर वन की race में नमबर 7 की position पर shine कर रही है Twinkle वो कहते हैं ना कि behind every successful man there is a woman इस कहावत की perfect example है Twinkle जो अकी की success story की lead actress है पॉलिवुट की perfect बहु ब्रिवेट को अब जानकर में आई है sweet and bubbly सुनाली बेंदरे क्या हुआ सुनाली को देखते ही आ गई ना आपके भी चहरे पर sweet सी smile वेल यही तो है सुनाली की सबसे खास बात जहां भी जाती है दिल चिरा लेती है सुनाली has become a someone who has balanced her life perfectly और अब आई है must must बहुरानी रवीना टंडन धंडानी इनकी स्टोरी तो कुछ नहीं बलकि बहुत कुछ हटके है must must girl बनने से लेकर perfect बहु बनने तक रवीना ने step by step खुद को बदला है and now welcome कीजिए हमारे countdown की बहु नमबर फोर सुजैन रोशन का सुपर वाइफ और सुपर स्टार सीधे सीधे और कम शब्दों में कहें तो she is an perfect example of commitment और सुजैन ने साथ को बेहत खूबसूती से सम्हाल भी रखा है she got married to the one whom she fell in love with when she was a child जी हाँ, सुजैन रितिक की childhood love है और बच्पन से लेकर आज तक सुजैन रितिक का साथ निभा रही है she is anagymatic, fun and lives life on her own terms number 3 की position पर शान से राज कर रही है काजोल perfect wife, perfect mother और perfect actress का perfect example है काजोल क्या आपको पता है कि जब 1999 में काजोल ने अरजी तेवगन के साथ अपनी शादी अनाउंस की थी तब सब ने कहा था that this marriage will not last more than a year in fact कुछ लोगों ने तो इनके split होने की date थी पहले से ही प्रेडिट कर दी थी and see it's been 12 years since then and they have been together बॉल वुट की सारी बीवियां एक तरफ और बाशाह की बेगम एक तरफ नमर टू पर वेलकम कीजिए कुईंग खान गौरी का गौरी के पास है नेम, फेन और सूपर सक्सेस्टूल हस्वन जो बाशाह और बॉलिवुट कहलाते हैं गौरी ने दिखा दिया है कि आस्ट्रस ना होते हुए भी उनके पास है शो स्टॉपर कहलाने की पूरी ताकत अंदाज ऐसा कि बॉलिवुट की हसीनाएं भी फीगी पर जाएं कुछ इस तहां गौरी किंग खान को कॉंप्लिमेंट करती है कि गौरी किंग की जोड़ी एक पॉर्फिक कपल की मिसाल कही जाती है गौरी वो शक्स है जो शाहरुक के जीरो से हीरो तक के सफर में हर कदम पर उनके साथ रही है गौरी मैरेज शाहरुक वेन ही वस नोबदी और तुडे ही इस बाशाह ओफ बॉलिवुट और वेल्कम कीजिए बहु नमर वन का जो है हमारे काउंड़ाउन की कुईन भी तो फ्रेंग्स फिल ग्रेट राउंड अप्लाउस प्लीज वेल्कम इश्वरे राय बच्छन शी इस बाहु अप दे फॉल्स फामली ऑफ बॉलिवूड आश ने कैसे खुद को परफिक बहु साविक किया है ये हमें आपको बताने की जरूरत नहीं आश ने हल स्टेश पर प्रूफ किया कि वो ना सिर्फ एक लविंग वाइफ है बलकि एक केरिंग और परफिक बहु भी है आश ने बच्चन खांदान की गर्मा पर हमेशा ही चाठ चांद लगाए है आखर यू ही पूरा बच्चन परिवार आश के गुड़ गाता है आज के शो के स्पेशल सेग्मेंट में हम बात करने जा रहे हैं जगु दादा की एक सिंपल सा लड़का कैसे बन गया बॉलिवोड का हीरो जी हाँ हम बात कर रहे हैं जेकी शर्फ की आएए देखते हैं उनके बच्चपन का हाल और हीरो बनने की कहाल कहते हैं कि किसमत राजा को रंग और रंग को राजा बना सकती है जिनके किसमत में काम्याबी और शोहरत लिखी होती है वो भले ही किसी भी अंधेरे में गुमनामी की जिन्दगी जी रहे हो नसीब अपने आप ऐसे दरवाजे खोल देता है जो उस इनसान को बुलंदियों तक पहुचा देता है ऐसा ही नसीब लेकर पैदा हुए जग्गु दादा यानि जैकी श्रॉफ जैकी ने एक रूम के चॉल से लेकर बंगलो तक, स्ट्रीट बॉय से, हीरो तक, गुमनामी से, शोहरत तक का सफर तै किया 1st February 1957 को गुजराती फादर काकु भाई श्रॉफ और टर्किश मदर रीटा श्रॉफ के घर में पैदा हुए जैकी श्रॉफ आपको ये जानकर हैरानी होगी कि जैकी की माँ एक मुसलिम फैमिली से थी यानि उनके घर में हिंदू और इसलाम दोनों धर्मों का वास्था जन्म के वक्त इनका नाम रखा गया जैकीशन जैकीशन परिवार में सबसे छोटे थे जैकीशन के पिता अस्ट्रॉलजर थे और इससे होने वाली इंकम से ही वो अपना परिवार चला रहते थे जैकीशन बच्पन से ही ने बड़े भाई हिमन से ज्यादा टैंस थे जैकीशन का पूरा परिवार मुंबई के तीन बत्ती इलाके में एक रूम के चॉल में किसी तरह अपना गुजर बसर कर रहे थे यानि गरीबी को या यू कहे अभावों की जिंदगी को काफी करीब से जी रहे थे जैकीशन आप जिस घर को देख रहे हैं इसी छोटे से और तूटे फूटे घर में जैकीशन का बच्पन गुजरा इन तूटी हुई सीडियों पर ही जैकी अपने नन्ने नन्ने कदमों से चड़ते उतरते थे इस आंगन में इन सीडियों पर और इस घर में जैकी ने कई खटे मिटे पलों को दिल से महसूस किया यही पर जैकी ने जिन्दगी के शुरुआती लमहों को जीया और उनसे काफी कुछ सीखा जैकी ने पढ़ने के लिए नाना चौक के मास्टर्स हाइ स्कूल में दाखिला लिया उनके पेरेंट्स इतने गरीब थे कि बड़ी मुश्किल से उनकी किताबों का अरेंजमेंट कर पाते थे खैर जैसे तैसे जैकी अपनी पढ़ाई कर रहे थे पर इसी समय में किसमत में उनके साथ ऐसा खेल खेला जिसे आज तक वो उभर नहीं पाए है जो बड़ा भाई उनके लिए सब कुछ था जिस बड़े भाई की चाया में वो खुद को सिक्योर फील करते थे वही भाई उन्हें अकेला छोड़ गया एक एक्सिडन्ट में जैकी के बड़े भाई हिमंत की मौत हो गए उस वक्त जैकी महज 10 साल के थे जैकी को बच्पन से ही फिल्में देखने का काफी शौक रहा है जब वो छोटे थे तो देवानंद और शम्मी कपूर के काफी दिवाने थे फिल्में देखने के लिए वो थोड़े बहुत पैसे मासे लेते थे और बाकी पैसों का इंतजाम चने बेचकर या फिल्मों के पोस्टर दिवारों पर चिपका कर किया करते थे स्कूल तो जैकी ने जैसे तैसे पास कर लिया पर आगे की पढ़ाई करने के लिए पैसों की जरूरत थी और उनके घर के हालात ऐसे नहीं थे जो उनके आगे की पढ़ाई का भार उठा बाते मजबूरन जैकी को अपनी पढ़ाई बीच में छोड़नी पड़ी इतना ही नहीं गुजर बसर करने के लिए उन्होंने चोटा मोटा काम तलाशना भी शुरू कर दिया काम की तलाश में जैकी होटेल्स, एरलाइन्स और कई जगा पर गए पर हर जगा उन्हें एक ही जवाब मिला, ना जैकी ने कभी भी जिन्देगी में कुछ प्लैन नहीं किया, उन्हें जो भी मिला वो करते गए जब वो काम की तलाश में मारे मारे इधर उधर फिर रहे थे, तब भी उनके दिमाग में ऐसा कुछ नहीं था कि वो कोई फिक्स जॉब करेंगे वो तो बस अपनी तकदीर के भरों से चले जा रहे थे, और तकदीर ही उन्हें गोवा ले आई, यहां उन्हें काम तो मिला पर पर्मनेंट नहीं एक दिन, जैकी बस्टॉप पर खड़े थे और वहीं एक मॉडलिंग एजनसी के एग्जेगेरिव में जैकी को स्पॉट किया और उन्हें आफर कर दिया एक मॉडलिंग असाइमेंट जैकी को मॉडलिंग की दुनिया रास आने लगी और उन्हें एक की बाद एक कई तरह के प्रोड़क्ट को एंडॉस करने का मौका मिलने लगा पर उनकी लोग एजुकेशन, बोल चाल का धंग, उनके करियर में आड़े आने लगा अपनी लेंगविग को सुधाने के लिए उन्होंने डिक्शन क्लासे जाना शुरू कर दिया और इन डिक्शन क्लासे से ही उनकी एक्टिंग का रास्ता खुल गया जैकी हीरो तो बन गया, लेकिन फिल्मों से कहीं ज्यादा उनके दिल के करीब था कोई और कौन था वो? आईए देखते हैं जैकी छोटा मोटा काम करके और मॉडलिंग करके अपना गुजर बसर कर रहे थे ऐसे ही एक दिन अपने काम के सिलसले में वो बाइक से कहीं जा रहे थे तब ही उनकी नज़र टकराई एक ऐसी लड़की से जो स्कूल यूनिफॉर्म में थी और बस के बाहर लटक कर कहीं जा रही थी उस अंजानी लड़की को देखते ही जैकी सब कुछ भूल गए और यहीं से शुरू हो गया जैकी और आईशा के प्यार का सिलसला आईशा भी फिल्मों में अपनी किसमत आजमा रही थी जैकी और आईशा दोनों साथ साथ आडिशन्स देने जाते थे अर्ली एटीज में ऐसी कुछ फिल्में भी आई जिनमें जैकी को किसी ना किसी वज़़से रिजेक्ट कर दिया गया और आईशा को साइन कर लिया गया पर हमेशा की तरह जैकी इससे निराश नहीं हुए उन्होंने सब कुछ उपर वाले के भरों से छोड़ रखा था किसमत कब तक जैकी को तरसाती धीरे धीरे नसीब ने अपना रंग दिखाना शुरू कर दिया अपनी एक्टिंग सुधारने के लिए जैकी ने एक्टिंग का शुरू कर दिया और यहीं उनकी मुलाकात एक दिन हुई देवानंद के भाई सुनील आनंद से सुनील आनंद जैकी से काफी इंप्रेस हुए नतीजा ये रहा कि सुनील रिद्बन से मिलवा दिया उन दिनों देवानंद सुमी दादा नाम की एक फिल्म के लिए फ्रेश फेस की तलाश कर रहे थे देव सहाब जैकी को एक सिगरेट एडविटाइजमर के पोस्टर पर देख चुके थे उनने जैकी को फिल्म के लिए साइन तो कर लिया जैकी को अपना हुरत दिखाने का कुछ खास मौका नहीं मिला सौमी दादा में उनके दो शौट्स थे और वो भी बैरीज हैंचमन के रूब में सौमी दादा में जैकी ने भर ही दो शौट्स दिये पर एक ऐसे जोहरी की नजर में वो आ चुके थे जो उनके अंदर के टैलन्ट के साथ जस्टिस कर सकता था अब वो वक्त करीब करीब आ ही गया था जब जैकी नाम के गुमनाम सितारे को शोहरत के आसमान में चमरा था इन चटपटी न्यूज के साथ अब लेते हैं एक चोटा सबरेक